इस बार लोकसभा चुनाव में सबसे चर्चित भोपाल सीट पर दिग्विजयसिंह की जीत के लिए कई बाबाओं ने भी अनुष्ठान किए थे। इस दौरान जहां प्रदेश के चर्चित कंप्यूटर बाबा ने दिग्विजयसिंह के लिए हठयोग यज्ञ किया था, वहीं वैराग्यनंद नाम के बाबा ने उनके लिए पांच क्विंटल मिर्ची से दिग्विजय यज्ञ किया था। दोनों ही बाबाओं ने इस दौरान मीडिया से संवाद में यह भी कहा था कि यदि दिग्विजयसिंह नहीं जीतते हैं तो वे समाधि ले लेंगे, लेकिन अब उनकी हार के बाद ये दोनों ही बाबा अंतर्ध्यान हो गए हैं। मिर्ची बाबा के नाम से पहचाने जाने वाले बाबा वैराग्यनंद ने कहा था कि यदि दिग्विजयसिंह यह चुनाव नहीं जीतते हैं तो वे इसी कुंड में समाधि ले लेंगे। इसके लिए उन्होंने बाकायदा मीडिया में दावा भी किया था।
और छोटी सी बात कह देता हूं, पांच तारीख को मां कामाख्या का प्रचंड यज्ञ, पांच कुंटल मिर्ची यज्ञ होने जा रहा है, जिसमें लाल मिर्ची पूरी रहेगी और कोई धस नहीं रहेगी। मैं दावा करता हूं उसमें सम्माननीय दिग्विजय सिंह की जीत होगी और किसी कारणवश नहीं होती है तो मैं महामंडलेश्वर वहीं उसी जगह जिंदा समाधि ले लूंगा, ये मेरा प्रण है।
अब इस चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद सोशल मीडिया में इन बाबाओं के ये बयान भी चर्चाओं में आ रहे हैं। वहीं मिर्ची यज्ञ करने वाले बाबा का नंबर भी सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है, जिसके बाद से फोन से परेशान बाबा ने तो अपना फोन ही बंद कर लिया, जबकि इंदौर में रहने वाले कंप्यूटर बाबा अपने आश्रम ही नहीं आए हैं। कुल मिलाकर बाबाओं ने इस चुनाव में राजनीति में दखल देने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन उनका यह दावा जनादेश के आगे फेल हो गया। अब जनता बाबाओं से जवाब मांग रही है और सभी दूर इन बाबाओं की भद भी पिट रही है। Report, talented India.
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।